Hello viewers, miningmadeeasybyatul में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Atul दुबे और आज हम लोग minemachinery का थर्ड वीडियो लेकर आए हैं। इसमें हम लोग Endless Rope Haulage के बारे में डिस्कशन करेंगे। इसमें हम लोग देखेंगे कि Endless Rope Haulage क्या है, उसके applicability कंडीशंस देखेंगे, फिर उसके पार्ट्स डिस्कस करेंगे, उसका working देखेंगे और advantages disadvantages. इसके अलावा भी हम लोग ये देखेंगे कि हम लोग Endless Rope के ऊपर इन tubs को कैसे जोड़ते हैं। ओके, तो विदाउट वेस्टिंग टाइम चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। तो Endless Rope Haulage क्या है? Endless Rope Haulage एक रोप हॉलेज का टाइप है, ओके, जिसका काम क्या है कि माइन के इन बाई एंड से जो हमारा ब्लास्ट मटेरियल होगा उसको आउट बाई एंड तक ले आना। आउट बाई एंड हमारा शाफ्ट बॉटम हो सकता है, पिट बॉटम या फिर इंक्लाइन बॉटम हो सकता है। ओके, और उसके बाद वहां से हमारा डायरेक्ट रोप हॉलेज या फिर शाफ्ट के मदद से हम हमारा मटेरियल सरफेस तक ले जाता है। ओके, तो यहाँ चलिए बात कर लेते हैं applicability कंडीशंस पे। Applicability कंडीशन किसी भी टाइप का हम अगर यूज कर रहे हैं हमारा transpotationsystem, तो उसका applicability कंडीशन मेजर हमारा जियोलॉजी पर डिपेंड करता है कि उस सीम का जियोलॉजी कैसा है, मतलब ग्रेडियंट वगैरह कैसे हैं, उसके सरफेसेस इन इवन है कि अनइवन है, अनड्यूलेशंस हैं, उसमें कर्व्स कितने हैं, ये सब चीज पे। और दूसरा हमारा प्रोडक्शन कितना करना है। अब मान लीजिए आपको, आप चला रहे हैं कंटिन्यूअस माइनर, आपको प्रोडक्शन करना है हजार टन, दो हजार टन और आप लगा रहे हैं टब, तो हो सकता है कि टब से ना हो पाए, उसका भी कैलकुलेशंस वगैरह है। तो ये दो मेजर फैक्टर्स हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जियोलॉजी के ऊपर। तो जियोलॉजी क्या होना चाहिए कि वन इन सिक्स से आपका सीम का ग्रेडियंट फ्लैट होना चाहिए, यानी कि वन इन सेवन हो गया, वन इन फिफ्टीन हो गया, वन इन फोर्टी एट हो गया, ऐसा होगा। ओके, मतलब one in six, one in five, ये सब में आपका Endless Rope Haulage काम नहीं करेगा। दूसरा चीज क्या है जियोलॉजी में ही कि आपका जो सरफेस होगा, जैसे आपका मान लीजिए ये इंक्लाइन है तो इसके जो सरफेस होंगे ये इवन होने चाहिए, उबड़ खाबड़ ज्यादा अनड्यूलेशंस ऐसे ऐसे नहीं होने चाहिए। ओके, और लास्ट में आपका कर्व जो होगा उतना ज्यादा शार्प नहीं होना चाहिए या फिर लिमिटेड नंबर ऑफ कर्व्स है, कर्व्स है भी तो एक इवन कर्व रहे और बहुत लिमिटेड नंबर्स में रहे, तो वो फेवरेबल कंडीशंस होता है। ओके, चलिए कुछ पार्ट्स के बारे में इसको डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहला पार्ट है हमारा driving pulley. यहाँ पे देख सकते हैं कि driving pulley इस पूरे अरेंजमेंट में यहाँ रहता है। इसका मेन पर्पस क्या है? मेन पर्पस इसका ये रहता है कि आपका जो हॉलेज रोप आएगा, Endless Rope आएगा, इसी से ऊपर पास होके और वो फिर दूसरे सर्किट में जाएगा, ताकि आपका निरंतर Endless Rope बिना कोई बाधा के आराम से चलते रहे।
इसीलिए इसका नाम ड्राइविंग पुली है। ओके, कि ये ड्राइव कराता है पूरे सर्किट को आपके, ठीक है। उसके बाद इसमें एक Endless Rope होता है। Endless Rope जैसे इस पूरे सर्किट में आप देख रहे हैं कि ये जो रोप है इसका कोई एंड नहीं है, इसीलिए इसको Endless Rope बोले हैं। और इस हॉलेज सिस्टम का भी नाम Endless Rope Haulage system इसलिए पड़ा क्योंकि इसका जो रोप होता है उसका कोई एंड नहीं होता है। दूसरा, इसमें जो सर्किट हम लोग चलाते हैं, एक loaded tubs unloaded tubs complete मिला के जो सर्किट चलते रहता है, ये एंडलेस रहता है एक तरह से। आपका एक तरफ से लोडेड मटेरियल जा रहा है, दूसरे से अनलोडेड एम्प्टी tubs आप भेज रहे हैं अंदर में इन बाई एंड में, और आउट आउट बाई एंड में आपका जो है लोडेड tubs आ रहे हैं। तो इसी हिसाब से इसको एंडलेस नाम पड़ा। ओके, अब ये पूरे सर्किट को डिजाइन करने के लिए जैसे हम बताएँ हम लोग अभी कि एक में आप लोडेड tubs भेज रहे हैं, एक में एम्प्टी tubs भेज रहे हैं, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, दो tracks बनाने पड़ेंगे। तो इसीलिए हम लोग दो tracks यूज करते हैं। यहाँ पे जैसे एक ट्रैक है और यहाँ पे एक ट्रैक है, देख रहे हैं। उसके बाद आपका जो रोप है निरंतर घूम रहा है, तो इसमें एक चांस हो सकता है कि अगर आपका रस्सा ढीला हो गया तब आप क्या करेगा, आपका तो क्लिफ्टन पुली के बाहर आ सकता है और वेयर एंड टीयर या फिर एक्सीडेंट्स हो सकते हैं मेजर। तो उस केस में इसको टाइट रखने के लिए हम लोग एक टेंशन अरेंजमेंट यूज करते हैं। ये सब चीज आगे के वीडियोस में इसी में हम लोग देखेंगे आगे स्लाइड्स में। और मेजर बात है कि भाई आपका पुली अपने तो नहीं घूमेगा, उसको आपको क्या करना पड़ेगा, पावर प्रोवाइड करना पड़ेगा। और पावर कौन प्रोवाइड करेंगे, हमारे मोटर साहब प्रोवाइड करेंगे। तो यहाँ पे एक मोटर यूज कर लिए हम लोग जो सूटेबल पावर का हो। ओके, उसके बाद बात आई कि जो हम लोग पहले ही डिस्कस कर लिए, यहाँ पे दो सेट ऑफ tubs, अब दो ट्रैक यूज कर लिए, आपको पूरा एंडलेस सर्किट बना के रखना है, तो उस चीज के लिए आप क्या करेंगे, कम से कम दो सेट ऑफ tubs यूज करेंगे। तो चलिए एक एक करके हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले हम लोग डिस्कस कर लेते हैं ड्राइविंग पुली के बारे में। तो ड्राइविंग पुली जो हम लोग Endless Rope Haulage में यूज करते हैं वो तीन तरह के यूज कर सकते हैं हम लोग। सबसे पहला हो गया क्लिफ्टन पुली, दूसरा हो गया वी ग्रूव पुली, तीसरा हो गया फाउलर्स पुली। ओके, सबसे पहला हम लोग बात करते हैं क्लिफ्टन पुली। क्लिफ्टन पुली का जो ऊपर वाला पार्ट होता है वो चौड़ा होता है थोड़ा सा, पहला नंबर पॉइंट। दूसरा, जो ये अटैचमेंट आप देख रहे हैं ये अलग से लगाया गया है, ये इस पे बोल्ट किया हुआ है इस पूरे फ्रेम के ऊपर। क्यों? ये एच फ्रेम जो दिख रहा है यहाँ पे ये पूरा बोल्ट किया हुआ है। क्यों? क्योंकि ये रिप्लेसेबल है। अगर मान लीजिए हमारा रस्सा चल रहा है और वेयर एंड टीयर कुछ समय के बाद जरूर आएगा, ये घिस जाएगा, जिसके कारण हमारा अब टब मतलब एंडलेस सिस्टम काम नहीं कर सकता, तो ये पूरा अरेंजमेंट ना चेंज करके हम सिर्फ यही पार्ट चेंज कर देंगे, तो कॉस्ट इफेक्टिव रहेगा वो चीज। अब इसके बारे में बात करते हैं, ये चौड़ा होता है, पहला नंबर पॉइंट। दूसरा, ये जो आप देख रहे हैं इसका ऊपर वाला सरफेस, ऊपर सतह, ये इसका टेपरनेस होता है वन इन एट। ओके, अब उसी प्रकार बात कर, और इसके ऊपर हमारा जो रोप्स आएगा वो आएगा और नीचे से चला जाएगा, वो हम लोग इसी वीडियो में आगे देखेंगे, ठीक है। अब ये था इसका कंस्ट्रक्शनल पार्ट्स।
अब दूसरा देख लेते हैं वी ग्रुप। वी ग्रुप भी वी शेप का होता है, इसीलिए इसको वी ग्रुप बोल रहे हैं। इसमें भी ये जो पूरा अरेंजमेंट देख रहे हैं ये कंप्लीट कंप्लीट नहीं होता, ये दो सेक्शन से मिलके वी ग्रुप बना रहता है आपका। जैसे आपका ये पार्ट, इसको रुकिए मिटा देते हैं, आपका जो ये पार्ट है ये अलग है और ये पार्ट अलग है और इसको आप बोल्ट से जोड़ रहे हैं। अब वी होने के कारण सबसे पहला पॉइंट इसमें यह है कि वी शेप का है। दूसरा पॉइंट क्या है कि ये लाइट हॉलेजेस में यूज करते हैं। मान लीजिए 50 एचपी का हॉलेज आप यूज कर रहे हैं तो उसमें आप वी ग्रूव यूज कर सकते हैं। ओके, तो इसमें क्या होता है कि जब अब भाई नीचे का कर्वेचर आपका कम है ना वी में, तो वी में कम है तो एक रोप जाएगा और उसके ऊपर एक रोप जाएगा, तो नीचे वाला जो रोप जाता है वो इसमें पकड़ता टाइट है, यहाँ पे इस पे पकड़ बनता है टाइट उस रोप का, जिसके कारण ये भी एक टेंशन प्रोवाइड करता है और आपका मूवमेंट अच्छा रहेगा। ओके, सिमिलरली ये आपका बेल शेप का जो फाउलर्स है ये आपका बेल शेप का रहता है और ये भी ऊपर वाला पार्ट इसका रिप्लेसेबल रहता है और इसमें भी आपका एक रोप आया और नीचे से फिर चला गया, वो हम लोग अभी आगे में देखेंगे। तो ये था हमारा ड्राइविंग पुली के कारण बारे में। ड्राइविंग पुली का सबसे मेन काम क्या है कि Endless Rope को निरंतर चलाते रहना, उसको ड्राइव करना। ओके, अब आगे के अरेंजमेंट्स पे चलते हैं इसके पार्ट्स के बारे में। जैसा कि हम लोग डिस्कस किए थे कि Endless Rope Haulage में दो ट्रैक होते हैं, तो यहाँ पे एक ट्रैक देख लीजिए और यहाँ पे एक ट्रैक देख लीजिए, दो ट्रैक हो गए। एक Endless Rope होता है, एक यहाँ पे रोप है और एक यहाँ पे रोप है। ओके, और दो सेट ऑफ tubs यूज करते हैं। ये जैसे आपका लोडेड है ये बाहर आ रहा है, अनलोडेड है अंदर जा रहा है। ओके, अब बात कर लेते हैं इसके अरेंजमेंट में। एक तरह से शुरुआत में तो देख ही लिया, लेकिन फिर भी एक देख लेते हैं। अब इसी में हम लोग सीख लेंगे कि कैसे हमारा ड्राइविंग पुली काम करता है। जैसे यहाँ पे आपका दो ट्रैक है, एक में आप लोडेड tubs लिए, एक में अनलोडेड tubs अटैच कर दिए। ओके, और रोप का मूवमेंट आपका ऐसा है, इसी में हम लोग working भी समझते ही जा रहे हैं। आपका रोप का मूवमेंट ऐसा है। ओके, आपका रोप इधर से आया और यहाँ पे चला गया। तो जहां पे हम लोग पार्ट्स डिस्कस किए थे उसमें एक पार्ट रह गया था, वो आपका रिटर्न पुली। ये जो रिटर्न पुली है इसका नाम रिटर्न इसलिए पड़ा क्योंकि आपका रोप यहां से आया और फिर घूम गया, मतलब रिटर्न हो गया वहां से, इसलिए उसका नाम रिटर्न पुली है। ठीक है, अब इसका बात कर लेते हैं कि इसमें काम कैसे होता है। मान लीजिए ये आपका जो पुली है, ड्राइविंग पुली, वो है। इसमें क्या होगा कि आपका जो रस्सा रहेगा वो नीचे से ही आएगा और नीचे से ही चला जाएगा। जैसे मान लीजिए आपका ये जो आया यहाँ से, ये रस्सा अंदर जा रहा है इसके पुली के, आया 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 इस पॉइंट पे आया, नीचे से, पुली के नीचे से आया, उसके बाद फिर एक टर्न लेगा, हो सकता है दूसरा टर्न ले और फिर नीचे से ही निकलेगा, फिर एक पुली रहेगा और रिटर्न करके चला जाएगा। मतलब यहां पर आया, नीचे से गया, एक टर्न लिया, फिर नीचे पहुंचा, दूसरा टर्न लिया, फिर नीचे पहुंचा। हो सकता है एक टर्न ले या फिर दो टर्न ले, और उसके बाद यहां पर एक पुली रहेगा रिटर्न, उसके बाद यहां से रिटर्न होके चला जाएगा इसमें, और फिर आपका पूरा सर्किट ऐसे ही चलते रहेगा, ठीक है। तो ये था हमारा return pulley, sorry driving pulley के बारे में। ओके, अब इसके working में समझ लेते हैं। Working में करने के लिए, working इसका करने के लिए आप मोटर को पावर दिए। मोटर क्या करेगा, शाफ्ट को घुमाएगा, ठीक है। शाफ्ट किसको घुमाएगा, आपका पुली को घुमाएगा, सर्ज व्हील को, या फिर pulley, Clifton pulley, V groove pulley, जो भी पुली आप यूज कर रहे हैं उसको घुमाएगा, ठीक है। इसको घुमाएगा तो क्या होगा, रस्सा घूमेगा इसके साथ साथ ना, तो रस्सा जब घूमेगा तो ये एक सर्किट बना, सर्किट बना। अब आप क्या किए कि ये जो टब है, मान लीजिए यहाँ पे खाली टब है, ठीक है, खाली टब, और यहाँ पे आपका इन बाई एंड है या आउट बाई में आप रखे हुए हैं इस चीज को, पूरा आपका अरेंजमेंट या आउट बाई में। अब क्या हुआ, आपका ये इन बाई एंड है, तो इसमें आप एम्प्टी tubs को अटैच कर दिए आपके रोप से। तो ये जब इससे जुड़ गया तो जिस डायरेक्शन में रस्सा चलेगा उस डायरेक्शन में आपका tubs चलेगा, तो ये इधर जा रहा है। अब इन बाई एंड से, इन बाई एंड से आउट बाई एंड आपको भेजना है लोडेड tubs. अब यहाँ पर आपका माल भर चुका है फेस के आसपास। आप जो है यहाँ पर क्या करेंगे कि इन tubs को, ये जो लोडेड tubs है, काला वाला दिख रहा है लोडेड tubs है, इस लोडेड tubs को सिमिलरली रोप से अटैच कर देंगे। तो इस पर्टिकुलर मोमेंट पे रोप का मूवमेंट इस डायरेक्शन में है, तो जब टब रोप से अटैच कर दिए और हम लोग अभी देखें कि जिस डायरेक्शन में रस्सा चलेगा उस डायरेक्शन में tubs चलेंगे, तो अब आपका tubs इधर जाएगा। और जब ये आपका आउट बाई एंड पे पहुंच जाएगा, मान लीजिए जैसे आपका शाफ्ट बॉटम हो गया या फिर इंक्लाइन बॉटम हो गया, वहां पे आप जब पहुंचा दीजिए, उसके बाद आप या तो डायरेक्ट rope haulage इंक्लाइन के केस में आप सरफेस पर टर्न के ले जाइए, या फिर शाफ्ट है तो एक एक करके डोली में डाल के, केज में डाल के ऊपर लेते जाइए। ओके, ये सब था हमारे working के बारे में। अब एक चीज हम लोगों ने डिस्कस नहीं किया था कि भैया टेंशन अरेंजमेंट आप कैसे करिएगा। तो टेंशन अरेंजमेंट जो जनरली हमने माइंस में देखा है वो हम लोग बता रहे हैं यहाँ पे। टेंशन अरेंजमेंट करने के लिए क्या करते हैं कि ये जैसे आपका रूफ है, ये आपका फ्लोर हुआ, रूफ और फ्लोर के बीच में या तो आप एक प्रॉप खूंटा खड़ा कर दीजिए, वुडन प्रॉप, या तो आप एक रेल खड़ा कर दीजिए ऐसे। उस प्रॉप या फिर रेल के ऊपर आप पुली फिक्स कर दीजिए और पुली के ऊपर से एक चेन पास करिए और चेन से नीचे लटका दीजिए एक ग्रेविटी टेंशन वेट, ठीक है। अब ये जो चेन ये लटका दिए आप, लेकिन अब लटकाएगा तो नीचे गिर जाएगा ना, अब इसको उठा के रखना है, या फिर उठा के रखने के लिए क्या करिएगा आप, तो ये चेन को जोड़ दीजिएगा एक टब से, और फाइनली इस टब को जोड़ देते हैं इस पर्टिकुलर पॉइंट से जहां पे टेंशन हमको प्रोवाइड करना है रोप को। ओके, जनरली रोप से नहीं जोड़ते हैं हम लोग, जोड़ते हैं जो है इस रोप को, इस पर्टिकुलर रोप को जोड़ेंगे इस पुली से, रिटर्न पुली से जोड़ दीजिएगा, चाहे जिस टेंशन पुली से जोड़ दीजिएगा जहां पर आपको टेंशन प्रोवाइड करना है। तो टेंशन पुली से आप जोड़ दीजिए इस रोप को। अब क्या होगा कि रस्सा चल रहा है तो इसका अपना वेट है, अपना वेट के चलते कुछ वजन है, कुछ फोर्स है, उस फोर्स को ये जो ग्रेविटी फोर्स नीचे की तरफ तो इधर लगा, तो ये दोनों फोर्स, इधर रस्सा वाला फोर्स वायर रोप का फोर्स है और इधर जो है आपका जो आपका टेंशन वाला फोर्स है, ठीक है, टेंशन अरेंजमेंट का जो फोर्स है, ये दोनों फोर्स एक दूसरे को नलीफाई कर देंगे, क्रॉस कर देंगे, ठीक है ना, जीरो कर देंगे। जैसे इसका डायरेक्शन इधर है मैग्नीट्यूड, इसका डायरेक्शन इधर है मैग्नीट्यूड का, तो दोनों को जब जोड़िएगा, जब अपोजिट डायरेक्शंस को हम लोग जोड़ते हैं वेक्टर में, तो क्या होता है कि जीरो हो जाता है। तो जब जीरो होगा तो इसी तरह से इसका टेंशन बरकरार रहेगा। अब बात क्या हुई, जीरो क्यों होना चाहिए? जीरो अगर नहीं होगा, मान लीजिए इधर का टेंशन आपका ज्यादा हो गया, टान लेगा आपका पूरा चीज, कंप्लीट सेट को खींच देगा ये, या फिर आपका ये पूरा सर्किट का आपका फोर्स ज्यादा है तो आपका ये सब टान टून के लेके चला जाएगा, ठीक है। तो इसलिए इसको जीरो होना जरूरी है। तो ये सब था बात हमारा टेंशन अरेंजमेंट के बारे में। यहाँ पे देख लीजिए एक एक्चुअल पिक है Endless Rope Haulage का। अब यहाँ पे टाइप्स डिस्कस कर लेते हैं कि Endless Rope Haulage कितने टाइप्स के होते हैं। तो Endless Rope Haulage हमारे दो टाइप्स के हो सकते हैं, हो सकते हैं। एक हो सकता है हमारा अंडर रोप, एक हो सकता है over rope. Under rope over rope अभी तक आप लोग बात से समझ ही गए होंगे कि भैया जब आपके टब के नीचे से पार होगा रस्सा तो अंडर, ऊपर से पार हो गया तो ओवर। अब एक एक करके समझ लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर टब है, टब के नीचे से देख रहे हैं रस्सा पार हो रहा है, तो this is called an under rope endless haulage. और यहाँ पर देखिए टब्स के ऊपर से जा रहा है और आप इसको अटैच कर दिए लैशिंग चेन से, तो ये जो रस्सा ऊपर जा रहा है और इसके कारण इस ऊपर वाले रोप से जब आप अटैच कर रहे हैं टब्स को और ये कंप्लीट चीज के कारण जो मूवमेंट हो रहा है, तो इसको बोलेंगे हम लोग अंडर, सॉरी ओवर, व्हाइट ले ले क्या, चलिए व्हाइट ले लेते हैं, over rope endless haulage. Okay, फिर से ये देख लीजिए पूरा कंप्लीट अरेंजमेंट। इसके बाद हम लोग चलेंगे अटैचमेंट पे कि अब बात आई कि ठीक है आप जो है एंडलेस और मतलब ओवर यूज करिए चाहे अंडर यूज करिए, जो करना करिए, आपका जो जैसा कंडीशंस प्रोवाइड मतलब आपको परमिट करे, लेकिन यहाँ पर मेन मुद्दा ये है कि आप टब्स को कैसे अटैच करिएगा। तो टब्स को अटैच करेंगे एंडलेस में, मतलब ओवर में भी करते हैं अंडर में भी करते हैं। तो सबसे पहले अंडर समझ लेते हैं कि अंडर रोप हॉलेज में कैसे करते हैं। अंडर रोप हॉलेज में हम लोग क्लिप्स यूज करते हैं, CLIP use करके हम लोग इन टब्स को अटैच करते हैं रोप से। करते कैसे हैं, ये जो क्लिप होगा इसका एक पार्ट हम लोग टब से अटैच कर देते हैं और एक पार्ट जो होगा इस रोप से अटैच कर देंगे। अब क्या होगा कि जैसे रस्सा मूव करेगा वैसे टब को खींच के लेके चला जाएगा। तो इसी में सबसे पहला आ गया हमारा स्मॉल मैन क्लिप। तो आइए चलिए स्मॉल मैन क्लिप देख लेते हैं। स्मॉल मैन क्लिप में मेन पार्ट्स पहले देख लेते हैं कि सबसे पहला इसमें दो साइड प्लेट्स होते हैं, जैसे यहाँ पे देख रहे हैं, एक ये प्लेट हो गया और एक ये प्लेट हो गया। इन दोनों प्लेट को आप एक हेक्सागोनल नट से कनेक्ट कर देंगे, ओके। उसके बाद इसके एक एंड पर कपलिंग आर्म लगा रहता है, जिसको आप अपना टब का डी लिंक से आप कनेक्ट कर दीजिएगा और तब ये खींच के ले जाएगा। इसके अदर एंड पे एक लीवर रहता है, लेकिन लीवर का काम आ, मतलब ऑपरेशन समझने से पहले हम लोग इसके ये पार्ट पे देख लेते हैं, ए नंबर पॉइंट पे। यहाँ पर क्या रहता है, एक वेज रहता है, ठीक है। अब समझते हैं इसको ये कैसे काम करता है और उसके बाद लीवर देखेंगे। देखिए ये है मान ला मान लीजिए आपका कंप्लीट, मतलब अभी का जब आप एंगेज नहीं किए हैं तब का अरेंजमेंट ऐसा। ऊपर में क्या है, वेज है, ओके, और ये आपका साइड प्लेट मान लीजिए, ऊपर में वेज है और यहाँ पर एक लीवर निकला हुआ है और इसके इस साइड में कपलिंग निकला हुआ है जो आपके टब से जुड़ेगा। ये देखिए आप फिगर भी देखते रहिए और हमारा हाथ भी देखते रहिए, ओके। अब क्या करेंगे कि जब हम इस लीवर को नीचे खींचेंगे, ठीक है, डिप्रेस करेंगे, जब नीचे खींचिएगा तब ये ऊपर वाला जो वेज है ये नीचे आ जाएगा। मान लीजिए इस पर्टिकुलर पॉइंट पे आ गया, ओके, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे आ गया, ओके। अब क्या होगा कि जब ये वेज नीचे आ रहा है तो धीरे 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 ये ऊपर होगा, ऐसे ऊपर वाला पार्ट चौड़ा होते जाएगा और नीचे वाला पार्ट सटते जाएगा। देखिए सटते जाएगा तो क्या होगा, आपका जो नीचे रोप पास कर रहे हैं यहाँ से, ये रोप फिक्स हो जाएगा। फिक्स होने के कारण फिर आपका जिस डायरेक्शन में आपका टब्स का मूव, रोप का मूवमेंट है उस डायरेक्शन में आपका टब्स का मूवमेंट होगा। तो ये कंप्लीट बात एक बार फिर से देख लेते हैं। ये मान लीजिए आपका इनिशियल पोजीशन है, ऊपर में वेज है, नीचे आपका लीवर है साइड में, मतलब जब लीवर को नीचे करेंगे तो ये वेज नीचे आएगा। नीचे आने के कारण क्या होगा कि ऐसा कुछ होने लगेगा, ये ऊपर वाला पार्ट फैलने लगेगा और नीचे वाला दबने लगेगा, अंदर की तरफ जाने लगेगा। अंदर की तरफ जाएगा तो अंदर की तरफ जाने पे इस पोजीशन पर यहाँ पर क्या रहता है, आयरन बुश रहते हैं। आयरन बुश क्या करेंगे कि रोप को पकड़ लेंगे, ग्रिप बना लेंगे। अब जैसे iron bush soft iron bush होता है, ओके। अब सॉफ्ट आयरन बुश हम क्यों दें? देने का मतलब ये है कि भैया आप जो है रोप से इसको अटैच कर रहे हो ना, अब रोप से अटैच कर रहे हो प्लेट को, और प्लेट अगर घर्षण करेगा रोप में तो सबसे पहला क्या होगा, चिंगारी होगा। और आप सरफेस पे काम नहीं कर रहे हैं, आप अंडरग्राउंड में कर रहे हैं। कहीं भी इनफ्लेमेबल मिक्सचर हुआ तो चिंगारी आपको विस्फोट में बदल देगा, पहला पॉइंट। दूसरा चीज, चिंगारी अगर विस्फोट नहीं बदला मान लो, उसके बाद भी आपका वेयर एंड टीयर तो होगा रोप में, तो उससे भी आपको बचाना है। तो इसके लिए आप क्या करते हैं कि नीचे वाले पोर्शन पे यहाँ पर ही कंप्लीट में दोनों प्लेट्स में आप बुश लगा देते हैं, soft iron bush. Soft iron bush क्या करेगा कि इसमें जो है वेयर एंड टीयर नहीं होने देगा, कोई घर्षण फ्रिक्शन के कारण स्पार्क जनरेट नहीं होने देगा। ओके, ये था पूरा कंप्लीट चीज। तो ठीक है, देखिए आपका वेज नीचे आया, ये कैसे फूल जैसे खिलता है, फूल की तरह खिल गया ऊपर वाला और नीचे वाला आके सट गया रोप में ऐसे। ठीक है, रोप में आके जो आयरन बुश है आपका सट गया, बीच में आपका रस्सा पार हुआ, जैसे पकड़ लिया इसको, ग्रिप कर लिया, ग्रिप कर लिया। उसके बाद अब रस्सा जिस डायरेक्शन में जाएगा वैसे आपका मूवमेंट होगा। तो ये है आपका स्मॉल मैन क्लिप। एक बार फिर से आप पिक देख सकते हैं। अब आगे वाले पे चलते हैं। इसी तरह एक स्क्रू क्लिप है। स्क्रू, स्क्रू क्लिप को क्यों इसको नाम स्क्रू बोला गया, पहले ये चीज देख लीजिए। ये जो पार्ट आप देख रहे हैं ना, ये खुला हुआ रहता है, ठीक है। अब इसको हम जब रस्सा के ऊपर लगा देंगे और ऊपर से स्क्रू से इसको फिक्स कर देंगे, चलिए बड़ा कर देते हैं इसको। देखिए यहाँ पे ये दो पार्ट्स हैं इसके, और ऊपर वाला ये स्क्रू है ये रोटेटेबल है, घुमाते हैं कैसे, नल खोलते हैं हम लोग वैसे। जब आप इसको घुमाइएगा तो ये जब नीचे जाएगा तो ये इस पार्ट को डिप्रेस करेगा, डिप्रेस करेगा तो क्या करेगा, ये तो फिक्स है आपका, इसको इसमें दबाने का कोशिश करेगा और बीच से आपका रस्सा पार हो रहा है। फिर से इसमें आयरन बुश हम लोग लगा दिए और रस्सा आपका चला गया। आई होप समझ में आ गया होगा, नहीं तो एक बार फिर से देख लीजिए कि इसको जब आप घुमाइएगा तो ये स्क्रू नीचे जाएगा, ये स्क्रू जब इसके कांटेक्ट में आएगा तो इसको नीचे दबाएगा, जब नीचे दबाएगा तो रस्सा इसमें दब जाएगा इन दोनों के बीच में, ओके। और उसके बाद जिधर मूवमेंट होगा, होगा उधर इसका, जिधर रोप का मूवमेंट होगा उधर इस क्लिप का मूवमेंट होगा। अब सिर्फ क्लिप घुमा के तो कुछ नहीं होगा, हमको क्या पर्पस है कि भैया टब अटैच करना है। टब अटैच कैसे करेंगे, तो ये पूरे अरेंजमेंट के साथ एक रॉड लगा दीजिए और यहाँ पर आपका जो डी लिंक रहेगा इस डी लिंक में एक बोल्ट लगा दीजिए, दोनों को अटैच करके एक बोल्ट लगा दो आप। बोल्ट जब लगा दोगे तो जिधर मूवमेंट होगा उधर आपका, जिधर क्लिप का, जिधर रोप का मूवमेंट होगा उधर क्लिप मूव करेगा, क्लिप के साथ आपका टब मूव करते चला जाएगा, है ना। जैसे मान लीजिए इधर मूवमेंट है, ये आपका जुड़ा हुआ है, मान लीजिए चार पांच तो टब, मान लीजिए तीन गो हम टब लगा दिए, ठीक है। यहाँ इसका डी लिंक है, अरे यहाँ छोटा हो गया यार, बड़ा हो गया मतलब, या देखिए एक तो तीन टब है, यहाँ पर आपका डी लिंक है, इससे आप रड अटैच कर दिए, रड से आपका जो है क्लिप है और यहाँ पर आपका रस्सा चल रहा है। तो रस्सा इस डायरेक्शन में चला तो क्लिप खींचा, क्लिप खींचा तो क्लिप जो आपका रड से अटैच है टब से, तो टब भी टान के आगे लेके चला गया। यही आपका कंप्लीट बात इसमें। एक बार फिर से आप पिक देख लीजिए। उसके बाद cam type clip, cam type clip जो है हम लोग यूज करते हैं ओवर रोप में, एंड वो हम, वो हमारा हो गया कंप्लीट अंडर रोप वाला। लेकिन अंडर रोप में जो आगे हम लोग लैशिंग चेन डिस्कस करेंगे तो लैशिंग चेन को अंडर रोप में भी हम लोग कई जगह यूज करते हैं, ओके। तो आगे हम लोग वो सब डिस्कस करेंगे। तो अभी चलिए डिस्कस कर लेते हैं कैम क्लिप कैसे काम करता है। कैम क्लिप को क्या करते हैं हम लोग कि ये मान लीजिए, चलिए इसको बड़ा कर देते हैं, कि ये जो आपका रोप है इस रोप के ऊपर एक अटैचमेंट रहता है और ये आप टब से इसको अटैच कर दिए, ठीक है। अब लेकिन ये चीज जो होगा, ये इसको बोलते हैं हम लोग कैम, कैम शेप का होता है, इसको इसको बोलते हैं कैम रॉड, ठीक है। ये क्या होगा कि जब आप इसको टच टब से अटैच करिएगा और आपका रस्सा का मूवमेंट इधर है तो ये कैम इस तरफ घूम जाएगा, घूमेगा तो ये ये जो पार्ट आप देख रहे हैं, एक मिनट, ये जो पार्ट आप देख रहे हैं, ये पार्ट इन दोनों पार्ट, ये दोनों पार्ट मिलके रस्सा को ग्रिप कर लेंगे, ग्रिप करेंगे और उसके बाद फिर वही बात होगा कि भैया जिधर जा रहा है उधर आपका टब लेके चला जाएगा। यही वाला बात है। देखिए यहाँ पे देख सकते हैं आप कि जब कैम उस तरफ गया तो आपका लीवर जो है उस तरफ गया, तब ये दोनों ग्रिप कर लिए रोप को। ग्रिप जब किए तो जिस तरफ रोप का मूवमेंट हुआ उस तरफ आपका टब का मूवमेंट होने लगा। अब यहाँ पर देख लेते हैं लैशिंग चेन के बारे में, जिसके बारे में हम बात कर रहे थे। क्या कर सकते हैं इसमें, ये मान लीजिए आपका ओवरहेड रोप जा रहा है और यहाँ पर आपके टब्स के मूवमेंट हो रहे हैं, ठीक है। ये सब tracks का जो है टर्मिनोलॉजीज हम यहाँ पे लिख दिए हैं। जब हम लोग हॉलेज ट्रैक पढ़ेंगे अच्छे से कैसे हॉलेज ट्रैक बिछाते हैं वो जब हम एक्चुअली में देखेंगे हम लोग तो आराम से ये सब डिस्कस कर लेंगे, तो सब पे ध्यान नहीं दीजिए। अभी देखिए कि लैशिंग चेन कैसे काम करता है। तो हमारा भैया यहाँ पे टब है और टब क्या चीज पे चल रहा है, ट्रैक पर चल रहा है। अब हम इसको मूवमेंट कराना है ना, अब ठेल के तो नहीं ले जा सकते हैं, तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, रोप से अटैच करना पड़ेगा। रोप है हमारा ऊपर में या फिर अंदर में, अंडर में है या फिर ओवर में है, किसी में भी हमको लैशिंग चेन का हम लोग उपयोग कर सकते हैं। कैसे करेंगे, इसका जो डी लिंक है यहाँ पर, रुकिए मिटाने दीजिए, मिट जा भाई, हाँ, यहाँ पे डी लिंक है। डी लिंक से आप लैशिंग चेन डी लिंक में लगा दिए और इस लैशिंग चेन का एक एंड जो है आप रोप के साथ लगा दिए। अब क्या होगा कि मान लीजिए रोप आप ऐसे मूव कर रहा है आपका, तो ये क्या करेगा, खींच के लेके चल जाएगा और क्या करेगा। वही जैसे आपका मान लीजिए अंडर रोप है, अंडर रोप में भी यहाँ पर जैसे ये इतना लंबा कर दिया, हम यहाँ इस डी लिंक में बांधे और इसके बाद यहाँ बांध दिए। अब क्या हुआ, इसका मूवमेंट ऐसे हुआ, टान के लेके चला गया, हो गया खत्म। यही है लैशिंग चेन। अब इसमें एक चीज जो पूछा जा सकता है, इसका लेंथ कितना है, तो 2.5 मीटर से 3 मीटर लेंथ हो सकता है इसका। ओके, देखिए यहाँ पर जो एक्चुअल पिक देखिए लैशिंग चेन से कैसे ये अटैच कर दिए हैं, ठीक है। अब चलिए देख लेते हैं इसके एडवांटेजेस, फिर इसके disadvantages और लेक्चर को कंक्लूड कर लेंगे हम लोग। तो एडवांटेजेस क्या है, सबसे पहला है हमारा कि ये इसका स्पीड जो होता है स्लो होता है, और स्लो इन द सेंस कितना, दो से पांच किलोमीटर पर आवर रहेगा।
ठीक है, दो से पांच, तीन से पांच, जैसा आप बोल सकते हैं इसको। ओके, तो स्लो स्पीड होने के कारण इसको थोड़ा सा रिलेट करते हैं डायरेक्ट रोप हॉलेज से समझने के लिए इसका एडवांटेज। वहां पर क्या था, हाई स्पीड था। हाई स्पीड में क्या था, चांसेस ऑफ डीरेलमेंट थे, वेयर एंड टीयर था। यहां पर आपका स्लो स्पीड है, इसके कारण आपका वियर एंड टीयर लगभग नील रहेगा। ओके, चांसेस ऑफ डीरेलमेंट कम रहेंगे, तो चांसेस ऑफ डीरेलमेंट कम रहेंगे तो और एक क्या सेफ्टी फैक्टर है, जैसा कि हम लोग जानते हैं माइन में कहीं कहीं हॉलेज रोडवे के बगल में हम लोग ट्रैवल भी करते हैं, तो जो आदमी आना जाना करेंगे तो उनके लिए सेफ्टी रहेगा इसमें। ओके, और एक और पॉइंट क्या है कि इस पूरे चीज को घुमाने के लिए जो Endless Rope Haulage हम लोग यूज करेंगे, इसको चलाने के लिए हमको बहुत कम पावर का जरूरत है। ओके, कम मतलब मोटर पावर में भी चल जाएगा। हमेशा जरूरत नहीं कि डेढ़ सौ एचपी का ही आप यूज करिएगा, डायरेक्ट रोप हॉलेज जैसे सरफेस में हम लोग यूज करते थे, है ना, तो इसमें ये चीज जरूरी नहीं है, ये सब इसके advantages है। ओके, साथ ही साथ इसके कुछ disadvantages भी हैं। जैसे सबसे पहला है, हम लोग बात किए थे कि भैया हमको दो ट्रैक दीजिए इसमें, तभी हम काम करेंगे। तो दो ट्रैक जो है आप ऐसे ही नहीं बनाइएगा ना, आपको गैलरी का विड्थ रखना पड़ेगा। तो पहला है गैलरी का विड्थ ज्यादा रखना पड़ेगा। ओके, दूसरा है कि स्टीप ग्रेडियंट्स पे आप नहीं काम कर सकते Endless Rope Haulage से। और थर्ड है कि आप ट्रैक बिछा रहे हैं, tubs का मूवमेंट कर रहे हैं, तो हाथ से नहीं खींच के ले जाएंगे हम लोग, क्या कर रहे हैं, रस्सा का उपयोग कर रहे हैं। तो रस्सा सिर्फ उपयोग ही नहीं, उसका कुछ लेंथ भी होगा ना भाई। तो सीधा सा कहने का मतलब है कि बहुत लंबा रस्सा होगा और कॉस्ट हो गया, यहाँ पे कॉस्ट वाला बात भी हो गया कि रस्सा ज्यादा हो गया तो उसका मेंटेनेंस वगैरह सब कुछ इसमें आ जाएगा। ओके, उसके बाद अब जैसे डायरेक्ट रोप हॉलेज में क्या था कि मान लीजिए आपका आठ गाड़ी का टब का सर्किट है, मान लीजिए मतलब आठ गाड़ी का ट्रेन ऑफ टब से सेट आपका आठ टब का है, ठीक है। तो आठ टब में मतलब जितने भी क्लिप्स आप यूज करिएगा, कितने क्लिप्स यूज करिएगा बताइए, सात क्लिप्स यूज करिएगा ना कम से कम, कम से कम क्या सात ही करिएगा अटैच करने के लिए आठ वो को। तो उसके लिए क्या चाहिए आपको, सात क्लिप चाहिए। लेकिन अब आप दो ट्रैक यूज कर रहे हैं, आठ आठ गाड़ी का मान लीजिए आपका सेट चल रहा है, तो आपको इसमें कितना करना पड़ेगा, चौदह। मतलब सीधा सा बात है कि मोर नंबर ऑफ क्लिप्स जरूरत पड़ेगा हमको। ओके, अब लेक्चर तो खत्म हो गया ये पूरा, लेकिन एक क्वेश्चन रहेगा आज का कि Endless Rope Haulage में कितना वोल्टेज हम लोग पावर देते हैं, इलेक्ट्रिसिटी का जो वोल्टेज रहता है वो कितना रहता है, वो आप हमको कमेंट बॉक्स में बताइएगा और इसका जो सही आंसर रहेगा हम नेक्स्ट वीडियो में अपने बताएंगे। Okay, thank you very much for watching the video. I hope आप लोग सेफ होंगे, जहां भी रहिए सेफ रहिए, और जहां भी निकलिएगा अगर घर से बाहर तो मास्क लगा के निकलिए। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। And thank you very much again, stay safe. Okay, thank you.